नमस्ते दोस्तों, welcome back. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए साउथ का फेमस lemon rice, घर घर में फेमस है। आज हम बनाएंगे lemon rice. आइए दोस्तों बनाते हैं। जाते जाते एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब बटन क्लिक कीजिए और घंटी दबाना मत भूलिए।
आप देख रहे हैं हमने यहाँ पर कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची, लेमन दो टाइप के डाल लिए हैं और मूंगफली लिए हैं, कुछ करी पत्ते लिए हैं और एक लेमन लिए हैं। इसी से आज हम बनाएंगे। कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल लेते हैं। इसमें 1 टेबलस्पून जीरे को डाल रहे हैं। कटा हुआ हरी मिर्ची को डालेंगे, इसको थोड़ा फ्राई करेंगे। अब इसमें करी पत्ते को डालेंगे। अब इसमें थोड़ा प्याज डालेंगे, कटा हुआ प्याज डालेंगे। हमें यहाँ पर प्याज को ब्राउन नहीं करना है, हमें सब मिलाकर फ्राई करना है। अब इसमें दाल को डालेंगे, इसको अभी फ्राई करेंगे। आप चाहे तो अपने हिसाब से दाल ले सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। हमें इसको 5 मिनट तक फ्राई करना है। अब इसमें 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है, नहीं तो हल्दी जल जाएगा। 1 टेबलस्पून नमक डालेंगे। आप स्वाद के मुताबिक नमक डालिए। अब इस सबको मिलाकर फ्राई करेंगे। देखिए हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसमें मूंगफली को डालेंगे, थोड़ा फ्राई करेंगे। ये फ्राई किया हुआ मूंगफली है, इसलिए हम इसको ज़्यादा फ्राई नहीं कर रहे हैं। अब लेमन जूस को डालेंगे। लेमन जूस डालने के बाद फटाफट हमें राइस को डालना है। राइस में लेमन का स्वाद आएगा, इसीलिए हम फटाफट डाल रहे हैं। राइस लेमन लेमन हो जाएगा, इसलिए इसका नाम है lemon rice. अब ये राइस को अच्छी तरह से मसाला में मिक्स करेंगे। देखिए हमारा बन गया lemon rice. आइए lemon rice का मज़ा लेते हैं परवल करी के साथ। आज हम बनाए हैं lemon rice with parwal curry. बहुत टेस्टी है, आप इसका मज़ा लीजिए और हमें बताइए कैसा लगा। Thank you दोस्तों। परवल करी का रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
Thank you for watching.